अस्सलाम अलेकुम स्टूडेंस आज का सब्जेक्ट है उर्दू और उर्दू में आज का टॉपिक है एक से पांच तक गिंती लब्जों में लिखना हम लोग सीखेंगे ठीक है आएए सीखते हैं अलीव ये काप एक अब गिंती तो हम लोग एक दो तिन चार ऐसे रिखते थ अब लफजों में कैसे लिखा जाता है ये बताएंगे सबसे पहले अलीव उसके बाद ये कियादी शकल उसके बाद काफ में ये जुड़ जाएगा अलीव ये काफ एक दाल और वाव की शकली नहीं होती है तो दाल और वाव दो उसके बाद ते ये नू तीन ते बनाएंग ते की आदी शकल ये इसके बाद नून ते या नून तीन तीन चार छे की आदी शकल और अलिफ में मिल जाएगा चे अलिफ चार रे चार पे अलिफ पे की आदी शकल ये होती है इसके बाद ये अलिफ पे अलिपा नून चे पाँच ये एक से लेके पाँच तक लगजों में गिनती है आप लोग इसे प्राटिस विकाना लर्न करना ठाएंगे